दोस्तों, UNSC में भारत को परमानेंट सीट दिलाने के लिए रूस और एग्रेसिव हो चुका है और उसने ऐलान कर दिया है कि अगर परमानेंट सीट के लिए नए मेंबर को जोड़ा जाता है तो उसमें सबसे पहले भारत को जोड़ना होगा। दोस्तों, आज की ये वीडियो बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है और हम आपको बताएँगे कि जी फोर देशों में सबसे पहले किसे VETO पावर मिलेगा और क्यों। भारत को लेकर रूस ने कौन सा बड़ा ऐलान कर दिया है। इसके साथ साथ जियोग्राफिकल एरिया को ध्यान में रखते हुए भी आपको सब कुछ विस्तार से समझाएँगे। भारत के परमानेंट सीट को लेकर इस इंपॉर्टेंट वीडियो को छोड़कर कहीं मत जाइएगा। भारत के साथ साथ रूस ने ब्राजील के लिए भी दावेदारी ठोक दी है। मतलब कि अगर जी फोर देशों को भविष्य में UNSC का परमानेंट सीट मिलेगा तो उसमें रूस के हिसाब से भारत और ब्राजील की दावेदारी सबसे पहले होनी चाहिए। इसी कारण रूस को भारत में लोग प्यार से लंगोटिया यार कहते हैं। रूस भारत का सबसे पुराना और भरोसेमंद साथी है। दोस्त, रूस के पास UNSC में परमानेंट सीट भी है और उसने VETO पावर का इस्तेमाल करके कई बार भारत के मुश्किल घड़ी में साथ भी दिया है। संयुक्त राष्ट्र में रूस के स्थायी प्रतिनिधि गेनेडी गैटिलोव ने भारत को लेकर बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि हम भारत को परमानेंट सीट दिलाने के लिए अब मोर्चा संभाल चुके हैं। उन्होंने कहा कि यूनाइटेड नेशन में रिफॉर्म की चर्चा अब बहुत तेज हो चुकी है। ऐसे में भारत को जल्द से जल्द परमानेंट सीट दिलाने के लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। यूएन में रूस के प्रतिनिधि गैटिलोव ने आगे कहा कि UNSC की प्रभावशीलता बढ़ाने के लिए अफ्रीका, एशिया और लैटिन अमेरिका के प्रतिनिधित्व का विस्तार करना आवश्यक है। अब आप जरा स्क्रीन पर इस चार्ट को देखिए। यहाँ आप देख सकते हैं कि दुनिया के अलग-अलग इलाके से कौन-कौन देश UNSC के परमानेंट मेंबर बन चुके हैं और किन-किन इलाकों से कौन-कौन देश जी फोर के मेंबर हैं। जी फोर देशों का असली मकसद UNSC में परमानेंट सीट पाना है। आइए अब जरा जी फोर देशों के ज्योग्राफिकल लोकेशन को ध्यान में रखते हुए समझते हैं कि इन्हें UNSC में परमानेंट सीट क्यों मिलना जरूरी है। हालाँकि इन चार देशों में भारत की दावेदारी सबसे मजबूत है। आज समझेंगे कि इन चारों देशों के परमानेंट सीट पाने के लिए सिक्वेंशनल ऑर्डर क्या होना चाहिए। अगर बात करें भारत की तो सबसे पहले नंबर पर भारत को इसलिए रखा है क्योंकि भारत विश्व की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, जनसंख्या में दुनिया में पहले स्थान पर है और इकोनॉमी में पाँचवें स्थान पर, क्षेत्रफल में सातवें स्थान पर, डिफेंस बजट के मामले में चौथे स्थान पर, तो वहीं एक्टिव मिलिट्री के मामले में दूसरे स्थान पर। इसके अलावा भारत ने यूएन पीस कीपिंग फोर्सेज में काफी योगदान दिया है और अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर सक्रिय भूमिका निभाई है। हालाँकि यूएन फंडिंग के मामले में भारत थोड़ा पीछे रह जाता है। इस मामले में भारत 21वें स्थान पर है। भारत के बाद जापान को दूसरे नंबर पर रखा जा सकता है। भारत और जापान दोनों एशिया पैसिफिक रीजन में है। इस रीजन में सिर्फ चीन ही पी फाइव मेंबर है। अगर चीन की दादागिरी पर लगाम लगाना है तो इस क्षेत्र में भारत और जापान को परमानेंट सीट देना ही होगा। भारत और जापान दोनों आर्थिक रूप से मजबूत देश हैं। यूएन फंडिंग के मामले में जापान तीसरे नंबर पर आता है। तकनीक और आर्थिक ताकत के साथ जापान ग्लोबल पॉलिटिक्स में एक प्रमुख आवाज रखता है।
दोस्तों, भारत और जापान के बाद जर्मनी को तीसरे स्थान पर रखा जा सकता है। ये वेस्टर्न यूरोप से है। जर्मनी का क्षेत्रफल कम है और वेस्टर्न यूरोप में पहले से ही दो देश पी फाइव में मौजूद हैं, इसलिए जर्मनी की दावेदारी थोड़ी कम हो जाती है। लेकिन जर्मनी इकोनॉमी के मामले में दुनिया में तीसरे स्थान पर है। यह यूरोपियन यूनियन की सबसे बड़ी इकोनॉमिक शक्ति है। यूएन पीस कीपिंग फंडिंग के मामले में चौथे स्थान पर है। इसी कारण जर्मनी की दावेदारी बढ़ भी जाती है। भारत, जापान और जर्मनी के बाद ब्राजील को चौथे स्थान पर रखा जा सकता है। ब्राजील लैटिन अमेरिका और कैरेबियाई क्षेत्र से है। इसे चौथे स्थान पर रखने का कारण यह है कि इसका डिफेंस बजट दुनिया में सत्रहवें स्थान पर है। एक्टिव मिलिट्री के मामले में तेरहवें स्थान पर है। जीडीपी के मामले में नौवें स्थान पर, लेकिन क्षेत्रफल की दृष्टि से पाँचवें स्थान पर। पॉपुलेशन के मामले में सातवें स्थान पर और यूएन फंडिंग के मामले में आठवें स्थान पर है। ब्राजील ने विकासशील देशों की आवाज बनकर अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर अपनी पहचान बनाई है। इस कारण ब्राजील की दावेदारी बढ़ जाती है। हालाँकि दोस्तों, जी फोर देशों में अफ्रीका का एक भी देश नहीं है। मेरे हिसाब से अफ्रीका के कम से कम एक देश को UNSC में परमानेंट सीट मिलना चाहिए। यूएन में रूस के स्थायी प्रतिनिधि गैटिलोव ने यह भी कहा कि UNSC को और भी दमदार बनाने के लिए अफ्रीका, एशिया और लैटिन अमेरिका के देशों का रिप्रेजेंटेशन बढ़ाना बहुत जरूरी है। अगर अफ्रीका में किसी एक देश को चुनना होगा तो इकोनॉमी के हिसाब से नाइजीरिया, इजिप्ट या साउथ अफ्रीका में से कोई एक बेहतर विकल्प होगा। प्यू रिसर्च रिपोर्ट के अनुसार इसराइल के बाद नाइजीरिया के लोगों में भारत के प्रति सबसे पॉजिटिव सेंटिमेंट है। अफ्रीकी देश नाइजीरिया और इजिप्ट के साथ भारत के अच्छे संबंध हैं, तो वहीं ब्रिक्स में शामिल साउथ अफ्रीका भी भारत का अच्छा दोस्त है। आइए दोस्तों, अब जरा परमानेंट मेंबर्स के जियोग्राफिकल लोकेशन को समझते हैं। अगर बात करें रूस की, जो पूर्वी यूरोप को रिप्रेजेंट करता है, रूस पूर्वी यूरोप से एक बड़ी शक्ति है। क्षेत्रफल की दृष्टि से दुनिया का सबसे बड़ा देश है। उसकी सैन्य शक्ति और वैश्विक प्रभाव भी जबरदस्त है। रूस वर्ल्ड वॉर टू के विजेता देशों में से एक है और एक बड़ी परमाणु शक्ति भी है। विश्व राजनीति में इसका गहरा प्रभाव है और ये एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी है जिसके निर्णय से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर असर पड़ता है। रूस भारत का पुराना साथी है और जैसा कि हमने आपको बताया, रूस भारत को परमानेंट सीट दिलाने के लिए जोरदार प्रयास कर रहा है। रूस ने तो अपना VETO पावर भारत के लिए कई बार इस्तेमाल कर दिया है। अगर बात करें चीन की, जो एशिया पैसिफिक में है, चीन इस क्षेत्र से एकमात्र स्थायी सदस्य है और एशिया की बड़ी आर्थिक और सैन्य शक्ति का प्रतिनिधित्व करता है। अब देखिए, चीन एशिया का शेर है। वो अपने इलाके में दूसरे शेर भारत को खड़ा होने देना नहीं चाहता। इस कारण सभी परमानेंट देशों में चीन ही एकमात्र ऐसा देश है जो भारत के लिए UNSC में परमानेंट सीट का समर्थन नहीं करता। अगर बात करें फ्रांस की, जो पश्चिमी यूरोप से है, फ्रांस यूरोपीय संघ का प्रमुख देश है और इसका वैश्विक राजनीति में मजबूत प्रभाव है। फ्रांस को UNSC में परमानेंट सीट मिलना इसलिए जायज है क्योंकि ये वर्ल्ड वॉर टू के विजेता देशों में से एक है और ये एक परमाणु संपन्न देश है। विश्व राजनीति और अर्थव्यवस्था में इसका अहम रोल भी है। इसका स्थायी सदस्यता पाना UNSC के संतुलन और प्रतिनिधित्व के लिहाज से उचित है। फ्रांस भारत के लिए परमानेंट सीट का खुलकर समर्थन करता है और रूस की तरह इसने भी UNSC में भारत के हितों की रक्षा की है।
अगर बात करें यूनाइटेड किंगडम की, जो पश्चिमी यूरोप से है, यूके भी फ्रांस के साथ यूरोपीय संघ की मजबूती को दर्शाता है। यूके भी विश्व युद्ध दो के विजेता देशों में से एक है। इतिहास में इसकी विश्व राजनीति में बड़ी भूमिका रही है और ये एक न्यूक्लियर पावर नेशन भी है। यूके की विश्व मंच पर अपनी एक मजबूत राजनीतिक और सैन्य पहचान है और ये अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में अपनी प्रभावशाली आवाज रखता है। कई लोगों का मानना है कि भारत को लूट कर ही आज यूके इतना शक्तिशाली बना, लेकिन फिर भी यूके भारत का परम मित्र है और कई बार भारत को परमानेंट सीट देने की वकालत कर चुका है। अगर बात करें यूनाइटेड स्टेट्स की, जो उत्तरी अमेरिका से है और ये लगभग हर मामले में दुनिया का शहंशाह बना बैठा है। ऐतिहासिक तथ्यों के अनुसार 1950 और 1955 में अमेरिका ने भारत को UNSC की स्थायी सीट की पेशकश की थी। हालाँकि एक कहानी बताई जाती है कि उस समय भारतीय प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने यह देखते हुए कि चीन को सुरक्षा परिषद में नहीं रखना उचित नहीं होगा, इस पेशकश को स्वीकार नहीं किया। उस जमाने में भारत अभी-अभी अंग्रेजों से आजाद हुआ था और कई कठिनाइयों से जूझ रहा था, जबकि चीन की स्थिति ठीक थी और वो एशिया को मजबूती से रिप्रेजेंट कर सकता था। नेहरू के शुरुआती जमाने में चीन भारत का परम मित्र हुआ करता था, लेकिन जब उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत को अचानक धोखा देते हुए हमला कर दिया, तब नेहरू पूरी तरह टूट गए और शायद चीन का यह विश्वासघात ही उनके मौत का कारण बना। लेकिन अब भारत ने जबरदस्त बाउंस बैक किया है। चीन के द्वारा विरोध किए जाने के बावजूद कई पैरामीटर पर भारतीय UNSC में परमानेंट सीट लेने की दावेदारी ठोक रहे हैं। चीन के अलावा सभी परमानेंट देशों ने भारत की मजबूती को करीबी से पहचाना है और परमानेंट सीट के लिए वकालत भी की है। यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने यूएन जनरल असेंबली को संबोधित करते हुए साफ शब्दों में कहा कि अमेरिका भारत की बिड का समर्थन करता है। दोस्तों, अगर आप नीचे कमेंट में बताएँ कि जी फोर देशों में सबसे पहले परमानेंट सीट किस देश को मिलनी चाहिए। जाने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तुरंत आ रहा हूं एक और नई अपडेट लेकर। वीडियो में अंत तक हमारा साथ देने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।